31 जुलाई से 6 अगस्त 2023 तक चलने वाले सप्ताह का राशिफल लेके मैं आपके सामने उपस्थित हूं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा। स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और दोस्तों, इस राशिफल में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस सप्ताह का राशिफल। एरिस यानी मेष, इस सप्ताह में आपको सबसे पहले तो अपनी हेल्थ की केयर करनी है। इस सप्ताह में जो सप्ताह का मध्य रहेगा ना, इसमें नए लोगों से मुलाकात हो सकती है, आपका एक नेटवर्किंग बिल्ड हो सकती है और ये जो लोग आपको सप्ताह के मध्य में मिलने जा रहे हैं ना, ये आपके कार्य क्षेत्र में, आपके काम की तरक्की में एक बहुत बड़े साधन साबित होंगे। तो इस सप्ताह में एक तो लोगों से मिलते रहिए, किसी के लिए किसी को भी अनदेखा मत करिए और सबसे ज़रूरी चीज़ है अपनी हेल्थ की बहुत ज़्यादा केयर करिए। और उपाय के तौर पे इस सप्ताह में आपने रविवार वाले दिन या मंडे वाले दिन गुड़ किसी भी मंदिर में, स्पेशली शिव मंदिर में डोनेट करना है। ये जो उपाय है ना, ये इस सप्ताह में आपकी हेल्थ को भी सही रखेगा और विशेष तौर पे आपको उन लोगों को विजिबल करवाएगा जो लोग आने वाले समय में आपके बहुत सहायक सिद्ध हो सकते हैं। वृष यानी टॉरस, सप्ताह की जो शुरुआत है ना, थोड़े लो नोट से होने वाली है। इस सप्ताह में शुरुआत में मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, ये तीन दिन ऐसे रहेंगे जिसमें आपको लग सकता है कि कोई भी आपकी तरकीब कामयाब नहीं हो रही है, कोई भी आपका जो एफर्ट है ये किसी भी नतीजे तक नहीं पहुंच रहा है। परेशानियां बढ़ सकती हैं, आपको पैसे की भी मदद किसी से मांगनी पड़ सकती है और इसमें झिझकिएगा मत। आपको ये जो मदद है ये एकदम से आपको ऑक्सीजन भी देगी और ये जो भी आप कर्जे के रूप में मदद लेंगे ना, ये बड़ी जल्दी चुकता भी हो जाएगा। लेकिन इस सप्ताह में सबसे ज़रूरी है अपनी इमोशंस पे और अपनी मनोस्थिति पे अभ्यास करके कंट्रोल करना। सब चीज़ें सही रहें उसके लिए आप कॉपर के लोटे में जल लेके इसको अपने बेड साइड पे रखिए और सवेरे इसको पौधों को दे दीजिए। बहुत ही उत्तम उपाय है, सप्ताह के सातों दिन आपने करना है और ये उपाय जो है पूरे सप्ताह में आपकी सहायता करने वाला है। और मिथुन यानी जेमिनाई, भाई आप लोगों के लिए सप्ताह में किस्मत का भी साथ मिलेगा, मन भी शांत रहेगा, काम करने के मौके भी मिलेंगे, काम में तरक्की भी फील होगी। इस सप्ताह में फैसले, स्पेशली इन्वेस्टमेंट के फैसले, किसी भी जगह पे निवेश करने के फैसले जो है बड़े ही सोच समझ के लीजिएगा। इस सप्ताह में शादी ब्याह जिन लोगों का ऑफकोर्स नहीं हुआ है उन लोगों के शादी ब्याह के भी योग हैं। जीवन साथी को चुनने में भी आप बहुत ज़्यादा सतर्क रहिएगा क्योंकि फैसलों के इस सप्ताह में थोड़ा सा इमोशनल होकर गलत हो जाने का सीन बन रहा है। अदरवाइज पूरे सप्ताह की सारी ऊर्जाएं आपके साथ हैं। नीम की ग्यारह पत्तियां मंडे वाले दिन शिवलिंग पर अर्पण करिए। यह है आपका इस सप्ताह का उपाय जिससे आपके फैसले भी सही होंगे और बाकी सारी चीजें भी आपकी लाइफ में व्यवस्थित रहेंगी, सही रहेंगी। कर्क यानी कैंसर, भाई इस सप्ताह में खर्चे जो हैं ये आपके एक्सेस में हो सकते हैं, उसकी वजह से आपको एकदम से ड्रेन्ड फीलिंग होगा, उस वजह से आपको लगेगा कि चीजें अब आपके हाथ से निकल रही हैं। लेकिन इस सप्ताह में आपके खर्चे जो हैं ना, ज़्यादातर अच्छी चीज़ों पे होने के योग बन रहे हैं, सो आपको बहुत ज़्यादा इन खर्चों का लोड नहीं लेना है। और लोड से अगर बात करें तो मन ओवर थिंकिंग का, एंग्जाइटी का भी शिकार रह सकता है।
इस सप्ताह में सारी चीज़ें व्यवस्थित रहें, सारी चीज़ें सही रहें, ऑर्गेनाइज रहें, उसके लिए मंगलवार वाले दिन थोड़ी सी बेसन की बर्फी हनुमान मंदिर में पहले चढ़ाइए, प्रसाद का भोग लगाइए और फिर लोगों में बांट के आइए। ये उपाय बड़ा सटीक उपाय है और इस सप्ताह में ये उपाय आपकी बहुत ज़्यादा सहायता करने वाला है। लियो यानी सिंह, भाई ये जो सप्ताह है ना, इसमें देखिए मंगल जो आपके योग कारक हैं ये आपकी राशि से ही चल रहे हैं और सूर्य जो है आपके राशि लॉर्ड ये आपकी राशि से बारहवें घर में चल रहे हैं। और ये जो योग बन रहे हैं ना, ये योग थोड़ा सा भटकाव देगा आपको। व्यर्थ के भटकाव से बचिए, यानी कहीं पे भी आपने बिना बात के कोई टूरिंग कर ली, आप काम अपने काम पे नहीं बैठे हैं, दाएं बाएं की चीज़ों में चले गए, प्रायोरिटी लिस्ट में जो चीज़ दसवें नंबर पे थी या थी ही नहीं, सारा समय उसको दे दिया, ज़रूरी काम जो है आपके रह गए और इस वजह से स्ट्रेस और उसकी वजह से नुकसान। ये है इस सप्ताह की आपकी समरी। लेकिन प्लानिंग से अगर चलेंगे तो यही जो सप्ताह है ना, क्योंकि योग कारक आपके जो है राशि में चल रहे हैं ना, तो आपका बड़ा साथ देने वाले हैं। प्लानिंग होती है सूर्य, वो खराब है इसलिए प्लानिंग खराब, लेकिन योग कारक आपकी मदद करने के लिए तत्पर हैं। मिश्री लेके, मिश्री जो धागे वाली मिश्री होती है वो किसी भी संख्या में लेके, किसी भी क्वांटिटी में लेके मंडे वाले दिन आप पहले शिवलिंग को जल से या दूध से स्नान करवाइए और फिर वहां पे थोड़ी सी मिश्री अर्पण करके आइए। ये जो उपाय है ना, ये आपको प्लानिंग करने में सहायता भी करेगा, मोटिवेट भी करेगा और अगर आप प्लानिंग कर जाएंगे फिर तो ये सप्ताह है आपका ज़बरदस्त। वर्गो यानी कन्या, भाई इस सप्ताह में आपके गुरु राहु जो हैं वो अष्टम घर में है, अष्टम घर में चंडाल दोष है। और सबसे बड़ी बात इस सप्ताह में आपके लिए ये है कि आपके जुपिटर थोड़े से कमज़ोर रहेंगे और उस वजह से किस्मत कनेक्शन मिलता हुआ थोड़ा सा आपको कम लगेगा। और पैसे के भी जो मामले हैं ना, जितने भी, चाहे अटकी हुई पेमेंट हो चाहे इनकम हो, ये भी चिंता का विषय बन सकता है। लेकिन इस सप्ताह में जो अच्छी चीज़ है वो है कि आपकी आवाज़ सुनी जाएगी, यानी जो आप कहेंगे वो लोग मानेंगे, उसको रिकॉग्नाइज भी करेंगे, आपको एप्रिसिएशन भी मिलेगी। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, पैसा ना सही, एप्रिसिएशन सही, पैसा अगले हफ्ते से आ जाएगा। फिर भी इस सप्ताह में कोई नुकसान ना हो उसके लिए आपको क्या करना है कि मंडे वाले दिन पीला फूलों का हार जो है शिवलिंग पे बड़ी श्रद्धा से अर्पण करके आइए। ये उपाय आपके लिए एक संजीवनी की तरह काम करेगा और कोई भी लॉस, जो संभावित लॉस दिख रहा है ना, वो इस सप्ताह में आपके लिए नहीं होगा। तुला यानी लिब्रा, भाई आप लोगों के लिए इस सप्ताह में लोगों से मिलना जुलना जो है बढ़ाना पड़ेगा, लोगों से उलझना जो है वो कम करना पड़ेगा। स्वभाव में थोड़ी तलखी आ सकती है, आपका स्वभाव थोड़ा सा तीव्र हो सकता है, थोड़ा सा लाउड हो सकता है और लोग में भी उसको अदरवाइज ले लें और आपके सोशल संबंध जो हैं वो खराब हो सकते हैं। और इसके अलावा आपका पैसा, आपका लगाया पैसा, आपका निवेश किया पैसा कहीं पे अटक सकता है और ये जो चीज़ है ना, ये आपके लिए बहुत ही खराबी का सबब बन सकती है, क्योंकि इसका जो प्रभाव है ना, ये आने वाले कई सप्ताहों तक रह सकता है। सब चीज़ों को सही करने के लिए दुर्वा घास लीजिए, जो खड़ी खड़ी घास होती है, दूब जिसको बोला जाता है, और इसको मंडे वाले दिन आप गणपति जी को अर्पण करके आइए बड़ी श्रद्धा से। ये उपाय आपको इस सप्ताह की तमाम दिक्कतों से बचाएगा भी और आपको तरक्की की तरफ भी लेके जाएगा। वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो, भाई इस सप्ताह के जो सितारे हैं ना, ये आपके लिए धनमय सितारे हैं। पैसे का अरेंजमेंट होगा, पैसा जो है ये इधर उधर से कहीं से भी आए पर आपके लिए आएगा। पैसे की वजह से इस सप्ताह में आपका कोई काम रुकेगा नहीं, लेकिन सबसे ज्यादा आपको इस सप्ताह में अपनी सेहत की संभाल करनी है। पिछले कुछ हफ्तों महीनों से काम में ओवर बिजी रहने की वजह से आपको इस सप्ताह में थकावट भी फील होगी। आपको सेहत की कोई ना कोई ऐसी अचानक दिक्कत आ सकती है जो दिक्कत आपने पहले एंटीसिपेट ना की हो। इवन पिछली चलती हुई प्रॉब्लम्स को भी इस सप्ताह में इग्नोर मत करिएगा, नहीं तो हेल्थ के मामले में आप खुद को फंसा हुआ पा सकते हैं। और इस सप्ताह में किसी भी काम को लेके कोई जल्दबाजी मत करिएगा और केसर का तिलक उपाय के तौर पे पूरा सप्ताह अपने मस्तक पे लगाइए, क्योंकि ये उपाय न केवल आपकी हेल्थ को सही करने जा रहा है बल्कि आपके कई बिगड़े हुए कामों को बनाने भी जा रहा है। धनु यानी सेजिटेरियस, भाई इस सप्ताह में मन बेचैन रहेगा, मन जो है अटका अटका सा फील रहेगा। इस सप्ताह में आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं कुछ इस तरह से चीज़ें हो रही हैं जो अनिश्चय की स्थिति बना रही हैं और उस वजह से आपको किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है। खाली यही नहीं, आपको धन की लिक्विडिटी की प्रॉब्लम भी रह सकती है। और ये जो लिक्विडिटी की प्रॉब्लम है ना, इसमें क्या रहेगा, कहीं से लेने वाला धन जो था वो डिले हो गया, या कहीं से कोई पेमेंट आनी थी वो डिले हो गई, और उसकी वजह से आपके आने वाले जो सर्कल है वो रुका रुका सा फील होगा। आप मंडे वाले दिन किसी भी बनियन ट्री को, बरगद के पेड़ को मीठा दूध, दूध में चीनी डाल के मीठा दूध अर्पण करके आइए। खाली यही उपाय करना है और ये उपाय कैपेबल है आपको लिक्विडिटी के क्रंच की सारी दिक्कतों से निकालने के लिए भी और आपके मन को रिलैक्स करने के लिए भी। मकर यानी कैप्रिकॉन, भाई आप लोगों के लिए इस सप्ताह में सितारे जो है ना, ये घरेलू शांति के लिए फेवरेबल नहीं है। जहां एक तरफ जीवन साथी से कुछ कहा सुनी, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, वहीं दूसरी तरफ अलग-अलग कारणों से घर में बाकी मेंबर से भी कुछ कहा सुनी हो सकती है, जिसकी वजह से ओवरऑल जो घरेलू माहौल है ना, डोमेस्टिक जो पीस है, वो थोड़ी सी खराब रहेगी, घरेलू माहौल खराब रहेगा। और यही ऊर्जा जो है अब अपने कार्य क्षेत्र पे लेके जाएंगे, वहां पे भी ढंग से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। और इवन इस सप्ताह में गवर्नमेंट की तरफ से भी आपके लिए कुछ ना कुछ पेन, कुछ ना कुछ जुर्माना, पेनल्टी, ऐसी चीज़ों की भी संभावना बन रही है। कच्चा दूध लीजिए, उसमें गुड़ का पाउडर जो होता है, शक्कर होती है जो गुड़ की, वो डालिए और इसको आप मंडे वाले दिन बड़ी श्रद्धा से शिवलिंग पे अर्पण करके आइए। ये जो उपाय है ना, ये इस सप्ताह में आपके लिए ऑक्सीजन का काम करेगा। एक तरफ से घरेलू माहौल जो है वो खराब होने से बचेगा और वहीं दूसरी तरफ सरकार से भी जो संभावित पेनल्टीज हैं वो भी सही हो जाएंगी। कुंभ यानी एक्वेरियस, भाई इस सप्ताह में कहीं ना कहीं आपकी नेचर एक तो सफोकेटिंग सी हो सकती है, लोगों की लाइफ में कुछ ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश करना, कुछ ज़्यादा टोकना, ये जो चीज़ है ये लोगों को नागवार गुजर सकती है, उसकी वजह से लोगों से आपकी बिगड़ सकती है। वहीं आपके अपने स्वभाव में, आपकी नेचर में, आपकी पर्सनैलिटी में कुछ ना कुछ चीज़ों को टालने की, स्लो करने की या पेंडिंग डालने की हैबिट डेवलप हो सकती है, उसकी वजह से आप खुद भी पेन में आ सकते हो।
खाली यही नहीं, इस सप्ताह में आपको अपनी हेल्थ की, नर्वस सिस्टम की, ब्लड प्रेशर की भी चिंता करनी है, क्योंकि ये चीज़ें भी इस सप्ताह में आपको चिंता में डाल सकती हैं। सरल उपाय है आपके लिए, कच्चे दूध में काले तिल डालिए और इसको शिवलिंग पे अर्पण करिए। ये जो उपाय है ये इस सप्ताह में आपके लिए बहुत ज़बरदस्त उपाय है। कुदरत की सारी अच्छी ऊर्जाओं को आपके साथ जोड़ने जा रहा है। पाइसेस यानी मीन, भाई शुरुआत में आपको लगेगा कि हर बात बिगड़ती चली जा रही है, यहाँ लोग आपकी हर बात को माइंड कर रहे हैं, आपके द्वारा किया गया सारे काम जो हैं वो फेलियर्स या ब्लॉकेज की तरफ जा रहे हैं, निन्यानवे पे आपके आपके सारे काम रुक रहे हैं, इवन आपको अपने हेल्थ में भी बड़ा लो सा फील हो रहा है। वहीं दूसरी ओर जितना जितना सप्ताह आगे बढ़ेगा ये दिक्कतें भी दूर होंगी और आपको किस्मत का कनेक्शन मिलना भी शुरू होगा और लाइफ भी जो है सेटल होती हुई दिखेगी। हालांकि इस सप्ताह में आपको हेल्थ की, डाइजेशन की और स्किन की, त्वचा की कोई ना कोई परेशानी देखने को मिल सकती है। इस उपाय में सब कुछ सही रहे उसके लिए आपने क्या करना है, डेली बेड साइड पे पानी का गिलास रखिए और उस पानी के गिलास को सवेरे आप पौधों को देते रहिए। सातों के सातों दिन ये उपाय करिए और फिर देखिएगा किस तरह से कुदरत आपका साथ देती है और किस तरह से ये सप्ताह जो है आपके लिए बनता है खुशनुमा और लवली। तो दोस्तों ये था इस सप्ताह का आपके लिए राशिफल। मैं आशा करता हूं इससे लाभ लेके ना केवल इस सप्ताह को बल्कि आने वाले जीवन को भी आप बहुत अच्छा बना पाएंगे। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।